हेलो गाइज गूड मॉर्NING आईएम चेतना कोवर फिर मायकोन स्कूल जेजी सी आज हम पढ़ेंगे कम्पूटर दे फिप्त दे फोर्थ में हमने सेकंड चैप्टर पढ़ाता दे फिप्त में हम थर्ड चैप्टर पढ़ेंगे एक वर फिर से देखिए यह हमारी मदद कई तरीकों से करता है फर्स्ट एक कम्पूटर कें प्ले गेम एक कम्पूटर हमारे साथ गेम खेल सकता है फर्स्ट एक कम्पूटर हमारे जोड़ बाग सोल्व कर सकता है थर्ड एक कम्पूटर टाइप लेटर, स्टोरीज और पोयम एक कम्पूटर टाइप कर सकता है लेटर, स्टोरीज और पोयम We can also take prints of them हम इनकी prints भी ले सकते हैं Fourth है आपका We can make drawings on a computer Computer पर हम drawing भी बना सकते हैं Fifth है आपका एक computer can play music for us एक computer पर हम music भी चना सकते हैं Sixth है आपका एक computer can show us movies Computer पर हम movies भी देख सकते हैं Seventh है आपका एक computer can help us in making our school project एक computer की मदद हम ले सकते हैं School के project बनाने में Eighth है आपका एक computer is also used in making building machine एक computer उपयोग में आता हैं Building machine बनाने के Ninth है आपका एक computer is also used in designing clothes and jewelry एक computer उपयोग में आता है Cloth and jewelry design करने के Third, tenth है आपका scientist used computer for research जो scientist है वो computer के use करते हैं Research करने के लिए Okay guys यही आपका आज कवार के इसको rate करना है All right करना है Okay guys thank you goodbye